हेलो गाइस, कैसे हो आप सभी। गाइस, अगर आप अपने डिवाइस में किसी चाइनीज़ पोर्ट रोम को यूज़ करते हैं या फिर gsi को यूज़ करते हैं तो आपने कभी-कभी ये एरो देखा होगा कि हमें हमारी रोम के अंदर प्ले स्टोर तो देखने के लिए मिलता है, लेकिन वो प्ले स्टोर वर्क नहीं करता। काफ़ी सारी पोर्ट रोम्स और gsi के अंदर ये एरो आता है। जैसे कि आप सभी अपनी स्क्रीन पे देख सकते हो, मैं यहाँ पे सिंग इन नहीं कर सकता और मुझे यहाँ पर ऊपर एक मैसेज देखने के लिए मिलता है कि मेरे डिवाइस में जो प्ले सर्विस है वो नहीं है। तो गाइस, अगर आपको भी कोई ऐसा एरो वगैरह देखने के लिए मिलता है चाइनीज़ पोर्ट रोम या फिर gsi के अंदर, तो मैं आपको आज की इस वीडियो में बताने वाला हूँ कि आप प्ले स्टोर को कैसे वर्किंग कर सकते हो। जैसे कि मैं सबसे पहले मेरे डिवाइस की सेटिंग्स में जाके दिखा देता हूँ कि इस समय मैं Realme UI की gsi को यूज़ कर रहा हूँ मेरे Redmi के डिवाइस में और इसके अंदर प्ले स्टोर वर्क नहीं कर रहा। तो गाइस, अगर आपको आज की हमारी ये वीडियो अच्छी लगे तो हमारे इस यूट्यूब चैनल को सब्सक्राइब और वीडियो को लाइक जरूर कर लीजिएगा। तो चलिए अब हम स्टार्ट करते हैं हमारी वीडियो को। तो गाइस, अपने डिवाइस में प्ले स्टोर को वर्किंग करने के लिए सबसे पहले आपका डिवाइस रूटेड होना चाहिए। जैसे कि आप सभी अपनी स्क्रीन पे देख सकते हो, इस टाइम मेरा डिवाइस रूटेड नहीं है, यानी कि इसके अंदर मैजिस्क इंस्टॉल नहीं है। तो गाइस, सबसे पहले आपको अपने डिवाइस में मैजिस्क इंस्टॉल करना होगा। मैजिस्क इंस्टॉल करने के लिए आप जैसे कि जानते होंगे, सबसे पहले आपको अपनी रिकवरी के अंदर बूट करना है। चाहे आप ऑरेंज फॉक्स की रिकवरी यूज़ कर रहे हो या फिर TWRP की रिकवरी, आपको सिंपली उसके अंदर चले जाना है। जैसा कि गाइस आप सभी अपनी स्क्रीन पे देख सकते हो, मैं मेरे डिवाइस में ऑरेंज फॉक्स की रिकवरी के अंदर आ चुका हूँ। अब गाइस आपको क्या करना है, आपको सिंपली अपने डिवाइस के अंदर जो मैजिस्क है उसकी जिप वगैरह डाल लेनी है अपने पीसी से। अगर आपके पास पीसी वगैरह नहीं है तो आपको पेन ड्राइव कनेक्ट कर लेनी है अपने डिवाइस के अंदर। और मेरी इस पेन ड्राइव के अंदर मैजिस्क की जिप फाइल है, जैसे कि आप सभी अपनी स्क्रीन पे देख सकते हो, मैं इसे इसके साथ कनेक्ट कर रहा हूँ। तो गाइस अब जल्दी से मैं मेरे डिवाइस को रूट कर लेता हूँ। और अगर आपको अभी तक नहीं आता कि अपने डिवाइस को कैसे रूट करते हो तो भाई आप इस धरती के हो ही नहीं। तो चलिए, जैसे ही मेरा डिवाइस रूट होता है मैं आपको बताता हूँ कि अब आपको आगे क्या करना होगा। जैसा कि गाइस आप सभी अपनी स्क्रीन पे देख सकते हो, मैंने मेरे डिवाइस को सक्सेसफुली रूट कर लिया है, यानी कि इसके अंदर मैजिस्क मैनेजर इंस्टॉल कर लिया है। जैसे कि आप सभी अपनी स्क्रीन पे भी देख सकते हो, मैं आपको जूम करके दिखा देता हूँ। ये देखिए मेरा डिवाइस रूटेड है और इसके अंदर मैं मैजिस्क 25 यूज़ कर रहा हूँ। इसके बाद गाइस आपको क्या करना है, मैं आपको वीडियो के डिस्क्रिप्शन में दो फाइल्स दूंगा जिनको आपको डाउनलोड कर लेना है। तो गाइस दोनों फाइल्स आप अपनी स्क्रीन पे देख सकते हो। पहली फाइल है GSM Core की जिप फाइल और दूसरी है MT Manager की फाइल। अब गाइस आप सोच रहे होंगे कि हमारे डिवाइस में तो प्ले स्टोर वगैरह वर्किंग है ही नहीं, तो इस दोनों फाइल्स को मैंने कॉपी कैसे किया। तो गाइस इन दोनों फाइल्स को आपको हमारी वीडियो के डिस्क्रिप्शन में डाउनलोड करके पीसी के अंदर पेस्ट करके पीसी से अपने डिवाइस के अंदर कॉपी कर लेना है। आप ऐसे कॉपी इसको कर सकते हो, ऐसे ही मैंने किया है। इसके बाद आपको क्या करना है, जो GSM Core की जिप फाइल है आपको सिंपली इसे अनजिप कर लेना है, जैसे कि आप सभी अपनी स्क्रीन पे भी देख सकते हो।
जैसे ही गाइस आपके डिवाइस में जो GSM core वाली जिप फाइल है ये अनजिप हो जाए तो आपको सिंपली ये जो एम्प्टी मैनेजर वाला एपीके इसको भी इंस्टॉल कर लेना है। तो गाइस मैं भी इंस्टॉल कर लेता हूँ और फिर आपको बताता हूँ कि अब आपको आगे क्या करना होगा। जैसा कि गाइस आप सभी अपनी स्क्रीन पे देख सकते हो, मैंने मेरे डिवाइस में जो एम्प्टी मैनेजर है इसको सक्सेसफुली इंस्टॉल कर लिया है। अब आपको सिंपली इसे ओपन करना है। ओपन करने के बाद गाइस ये एप्लीकेशन आपसे रूट की परमिशन मांगेगी, तो आपको सिंपली ग्रांट कर देना है। मैंने इसे पहले ही ग्रांट कर दिया, यानी कि रूट की परमिशन दे दी है। अब गाइस आपको क्या करना है, आपको यहाँ पर दो पार्टीशन देखने को मिलेंगे स्टोरेज के। पहले तो आपके डिवाइस की जो इंटरनल स्टोरेज है वो, और दूसरी जो आपके डिवाइस की फर्मवेयर पार्टीशन है, यानी कि आपके डिवाइस की जो रूटेड फाइल्स है वो सारी फाइल्स आपको यहाँ पे देखने के लिए मिलेगी। इसके बाद गाइस आपको सिंपली क्या करना है, जो आपने जी एम एस कोर की जो जिप फाइल है अनजिप की थी वो फोल्डर है उसको ओपन करना है। जैसे कि आप सभी अपनी स्क्रीन पे देख सकते हो ये वाला वो फोल्डर है जी एम एस कोर। मैं सिंपली इसे ओपन कर लेता हूँ। इसको ओपन करने के बाद मुझे एक और फोल्डर देखने के लिए मिलेगा, मैं सिंपली इसको भी ओपन कर लेता हूँ। इसके अंदर मुझे तीन फाइल्स देखने के लिए मिलेगी। तो गाइस जैसे ही मुझे तीन फाइल्स देखने के लिए मिल जाए, मुझे सिंपली एक बैक जाना है और ये जो फोल्डर है यहाँ पर मुझे रहना है। इसके बाद मुझे ये दूसरा पार्टीशन है यहाँ पर जाना है और यहाँ पर एक ऑप्शन देखने के लिए मिलेगा माई हाई टैब। जैसा कि आप सभी अपनी स्क्रीन पे देख सकते हो, हमें ये ऑप्शन देखने के लिए मिलेगा। थोड़ा ऊपर नीचे करने के बाद, स्क्रॉल करने के बाद माई हाई टैब, आपको सिंपली यहाँ पर क्लिक करना है। यहाँ पर क्लिक करने के बाद आपको इतने सारे ऑप्शंस देखने के लिए मिलेंगे। तो आपको यहाँ पर जो आपका ये फोल्डर है जी एम एस कोर, इस पर सिंपली होल्ड क्लिक करके रखना है और कॉपी पे क्लिक करने के बाद सिंपली ओके कर देना है। इतना करने के बाद गाइस आपको सिंपली इसे अलाउ करना है। अलाउ करने के बाद आप देखोगे कि ये वाला जो आपका फोल्डर था जी एम एस कोर, ये वाला फोल्डर इधर आ चुका है, जैसे कि आप सभी अपनी स्क्रीन पे देख सकते हो। अब आपको सिंपली इसे ओपन कर लेना है। अब गाइस आपको क्या करना है, इसके अंदर आपको एक एप्लीकेशन देखने को मिलती है जी एम एस कोर। आपको सिंपली इस पर होल्ड करके रखना है। होल्ड करने के बाद आपको यहाँ पर कुछ ऑप्शंस देखने के लिए मिलेंगे। तो आपको सिंपली प्रॉपर्टीज वाला जो ऑप्शन है ये देखिए, आपको सिंपली यहाँ पर क्लिक करना है। यहाँ पर क्लिक करने के बाद आपको कुछ इस प्रकार के ऑप्शंस देखने के लिए मिलेंगे। तो आपको सिंपली मॉडिफाई पे जाना है। मॉडिफाई पे जाने के बाद आपको यहाँ पर एक ऑप्शन देखने को मिलता है ऑन एंड ग्रुप। आपको सिंपली यहाँ पर क्लिक करना है। यहाँ पर क्लिक करने के बाद जो पहला ऑप्शन है रूट वाला, आपको दूसरे ऑप्शन ग्रुप के अंदर भी रूट करना है। जैसे कि आप यहाँ पे क्लिक करोगे, क्लिक करने के बाद आपको सिंपली ऊपर ही ऊपर यहाँ से स्क्रॉल करते जाना है। स्क्रॉल करने के बाद आपको जीरो ऑप्शन पे रूट देखने के लिए मिलेगा। जैसे कि मैं आप सभी को दिखा देता हूँ, मैं स्क्रॉल कर रहा हूँ।
अब गाइस जो जीरो नंबर पे रूट है आपको सिंपली यहाँ पर क्लिक करना है, क्लिक करके ओके कर देना है। ओके करने के बाद आप जैसे कि देख सकते हो हमारे डिवाइस में जो ये एपीके है इसमें ओनर भी रूट हो चुका है और ग्रुप भी रूट हो चुका है। अब आपको फिर से मॉडिफाई पे जाना है और परमिशन के अंदर जाना है। इसके बाद आपको जो यहाँ पर ये परमिशन लिखी हुई आ रही है 770, आपको सिंपली क्या करना है, यहाँ पर सिंपली क्लिक करना है और यहाँ पर आपको जो ये परमिशन लिखी हुई है यानी कि जो नंबर लिखे हुए हैं उनको डिलीट करके यहाँ पर टाइप करना है 644 और इतना करने के बाद आपको सिंपली इसे ओके कर देना है। इसे ओके करने के बाद गाइस आपको यहाँ से भी इसको ओके कर देना है और इसको क्लोज कर देना है। इसके बाद गाइस आपको सिंपली एक बार बैक चले जाना है। बैक जाने के बाद जो पूरा फोल्डर है GSM Core वाला, आपको सिंपली इस पर होल्ड क्लिक करके रखना है। होल्ड क्लिक करने के बाद आपको यहाँ पे जो फिर से ऑप्शन देखने को मिलता है प्रॉपर्टी वाला, आपको सिंपली यहाँ पर क्लिक करना है। क्लिक करने के बाद आपको सिंपली मॉडिफाई के ऊपर जाना है। मॉडिफाई के बाद जाने के बाद आपको सिंपली परमिशन के ऊपर जाना है और परमिशन के ऊपर जाने के बाद जो, जो आपको यहाँ पर फिर से एक परमिशन वाला रो देखने को मिलता है 770 वाला, आपको सिंपली यहाँ पर क्लिक करना है। क्लिक करने के बाद आपको इस बार यहाँ पर टाइप करना है 755, यानी कि 755 आपको टाइप करके सिंपली ओके कर देना है। ओके करने के बाद गाइस आपको सिंपली यहाँ से फिर से इसको ओके करके क्लोज कर देना और ये वाली जो एप्लीकेशन है इसको रिसेंट से हटा देना है। इतना करने के बाद गाइस आपको सिंपली अपने डिवाइस को एक बार रिबूट कर देना है। रिबूट करने के बाद गाइस मैं आपको अब आगे बताता हूँ कि अब आपको क्या करना होगा। लेकिन गाइस अगर आपको यहाँ तक वीडियो अच्छी लगी हो तो इस वीडियो को एक लाइक ज़रूर कर देना। तो गाइस जब तक हमारा डिवाइस रिबूट होता है हमें सिंपली थोड़े टाइम तक वेट करना होगा। और गाइस जैसे ही हमारा डिवाइस रिबूट होता है आप देखोगे कि हमारे डिवाइस में जो प्ले स्टोर है वो सिंपली वर्क करना स्टार्ट कर देगा। अब गाइस अगर आपको Realme UI की जो GSI है उस पर रिव्यू वाली वीडियो चाहिए तो आप हमारी वीडियो की डिस्क्रिप्शन चेक कर सकते हो, उसमें मेरा प्ले स्टोर भी वर्किंग है। और गाइस अगर आपको हमारी ये वीडियो अच्छी लगी हो तो हमारे यूट्यूब चैनल को सब्सक्राइब और वीडियो को लाइक जरूर कर लीजिएगा और हो सके तो मेरे मोटिवेशन के लिए एक नीचे कमेंट भी कर देना। तो गाइस चलिए अब हम मिलते हैं हमारे किसी नेक्स्ट वीडियो में, तब तक टाटा बाय बाय।